दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस YouTube चैनल में। तो देखिए, आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम लोग प्रैक्टिस सेट टेन के क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। तो देखो, इसमें हम कौन सा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तो प्रैक्टिस सेट टेन का जो क्वेश्चन नंबर टू है ना, उसको हम सॉल्व करेंगे। अच्छा, क्वेश्चन नंबर वन कहाँ पर है, वो तो मैंने पिछले वाले वीडियो में करा दिया था, जिसमें हमने देखा था एडिशन ऑफ मिक्स फ्रैक्शन, ठीक है। तो अगर आप सभी लोगों ने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो जाकर के देख लेना, ठीक है, प्लेलिस्ट में। अब क्वेश्चन नंबर टू की हम बात करेंगे, तो इसमें हमें क्या सीखना है, देखो ये हमारा लेक्चर नंबर टू है इस प्रैक्टिस है टेन का। तो देखो इसमें ना हम लोग सब्ट्रैक्शन सीखेंगे मिक्स फ्रैक्शन का, यानी आपको मिक्स फ्रैक्शन दिए रहेंगे तो उनको कैसे सब्ट्रैक्ट किया जाता है वो हम सीखेंगे। तो आइए फिर शुरू करें। देखो प्यारे दोस्तों, ये रहा आपका question number two. Question number one मैंने पहले ही करा दिया है, आप लोग देख लेना प्लेलिस्ट में जाकर के, ठीक है। आओ तो देखो, सब्ट्रैक्शन जैसे एडिशन करने के हमारे पास दो मेथड थे ना, उसी प्रकार से सब्ट्रैक्शन करने के भी हमारे पास दो मेथड्स होते हैं। तो आइए हम दोनों मेथड को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे मेथड नंबर वन की, ठीक है। मेथड नंबर वन, आओ मेथड नंबर वन क्या कहता है, जैसे कि हमारा क्वेश्चन क्या है, three integer one by three minus one integer one by four. तो हमें इसे कैसे सॉल्व करना है प्यारे दोस्तों, तो आइए मैं आप लोगों को फटाफट से बता देती हूँ। यहाँ पर देखिएगा हम क्या करेंगे, जैसे कि यहाँ पे क्या दिया है, three integer one by three minus one integer one by four. तो हम क्या करेंगे, ये जो इंटीजर्स है ना उनको हम एक साथ ले लेते हैं, थ्री और वन को लीजिए मैंने ले लिया, और बीच में देखो माइनस का साइन है ना, इसीलिए यहाँ पर माइनस आएगा, थ्री माइनस वन, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको प्लस का साइन लगाना है, ये मत सोचो कि यहाँ पे माइनस है तो माइनस आ जाएगा, नहीं, बस इधर ही माइनस आएगा। यहाँ पे आपको हमेशा प्लस का साइन लगाना है, चाहे वो एडिशन हो या फिर सब्ट्रैक्शन हो। फिर उसके बाद दूसरे ब्रैकेट में क्या आएगा, देखो यहाँ पर क्या है, वन अपॉन थ्री लिख दिया। दूसरा फ्रैक्शन हमारा क्या है प्यारे बच्चों, वन अपॉन फोर, ये भी मैंने लिख दिया। और देखो बीच में क्या था, माइनस का साइन, यहाँ पर मैंने माइनस का साइन लगा दिया। अच्छा आगे क्या करेंगे, थ्री माइनस वन किया तो टू आता है। फिर देखना यहाँ पर हम क्रॉस में मल्टीप्लीकेशन करके इसको सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि दोनों का डिनोमिनेटर सेम नहीं है। तो फोर इंटू वन करेंगे, फोर का मल्टीप्लाई वन में करेंगे, माइनस थ्री इंटू वन करेंगे, थ्री का मल्टीप्लाई वन में। फिर उसके बाद नीचे वाले नंबर्स का एक साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा थ्री इंटू फोर। अच्छा आगे बढ़ो, आगे क्या करोगे, देखो ये टू प्लस फोर वन सा क्या होता है प्यारे बच्चों, फोर होता है, माइनस थ्री क्योंकि थ्री वन सा थ्री, और थ्री फोर सा क्या होता है, ट्वेल्व होता है, है ना। तो अब यहाँ पर देखो क्या आएगा, टू प्लस चार में से तीन गया तो एक, और यहाँ पर ट्वेल्व, यानी कि इसका आंसर हमें क्या मिलेगा finally, two integer one by twelve. तो देखो प्यारे दोस्तों, ये है आप लोगों का फाइनल आंसर ही, यानी कि लास्ट में आंसर में आपको क्या करना है, ये जो प्लस दिखाई दे रहा है ना, प्लस को वहाँ से हटा देना है, और फिर जो भी आपको मिलेगा वही आपका फाइनली आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो देख रहे हो ये प्लस वाले के जैसा ही है, बस यहाँ पे डिफरेंस क्या है कि उसमें प्लस, उसमें प्लस हुआ करता था तो हम लोग क्या करते थे, प्लस करते थे। यहाँ पे देखो माइनस है तो हम लोग माइनस कर रहे हैं, बस इतनी सी तो बात है, ठीक है। आइए अब एक काम करेंगे, क्या काम करेंगे, अब यहाँ से हम एक लाइन खींचेंगे और फिर जो हमारा मेथड नंबर टू था ना, हम जरा उसकी बात कर लेते हैं। मेथड नंबर वन तो हमने देख लिया, अब मेथड नंबर टू में हमें क्या करना है, तो जो हम प्लस में किया करते थे वही हमें यहाँ पर भी करना है प्यारे बच्चों। आइए आपको दिखाती हूँ, देखो यहाँ पे हम लिख देंगे मेथड नंबर टू।
ठीक, मेथड नंबर टू क्या कहता है? पहले सवाल लिख लें, three integer one by three minus one integer one by four, ठीक है। अब इसे हमें सॉल्व करना है तो मेथड नंबर टू में हम क्या करेंगे, देखो ये थ्री का मल्टीप्लाई थ्री में करेंगे, थ्री का मल्टीप्लाई थ्री में, फिर इसमें प्लस कर देना, किसको प्लस करोगे, वन को, जैसे हम वहां पे सॉल्व किया करते थे। फिर यहाँ पे लिख दिया थ्री, बीच में माइनस का साइन है तो माइनस, फिर फोर का मल्टीप्लाई वन में, फिर प्लस करेंगे वन को, अपॉन में लिख देंगे फोर, ठीक है। थ्री थ्री का क्या होता है nine, nine plus one upon में three minus one into four करेंगे तो फोर आएगा, फोर प्लस वन अपॉन में फोर, ठीक है। फिर नाइन प्लस वन करोगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे आएगा प्यारे बच्चों टेन अपॉन में three minus four plus one करोगे तो फाइव अपॉन में फोर, ठीक है। अब देखो दोनों का डिनोमिनेटर सेम नहीं है, अब सेम नहीं है तो क्या करना होगा, क्रॉस में मल्टीप्लीकेशन, यानी कि क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है। तो क्या करेंगे हम, देखो टेन का मल्टीप्लाई फोर में होगा ऐसे, टेन इंटू फोर माइनस, बीच में माइनस का साइन है तो माइनस आएगा, फिर थ्री का मल्टीप्लाई फाइव में कर दोगे और फिर नीचे क्या आएगा, ऐसे मल्टीप्लाई कर देना थ्री इंटू फोर, तो देखो कितना आएगा, टेन फोर सा कितना होता है फोर्टी होता है, फिर माइनस थ्री फाइव सा कितना होता है फिफ्टीन, और नीचे क्या आएगा थ्री फोर सा ट्वेल्व, ठीक है। अब फोर्टी में से फिफ्टीन को माइनस करो तो जीरो में से पाँच नहीं जाने वाला, दस में से पाँच जाएगा तो पाँच आएगा, इधर कितना बचता है तीन, तीन में से एक गया तो दो, नहीं समझ में आया ऐसे माइनस करके बताती हूँ, चालीस और यहाँ पे पंद्रह, चलो माइनस करो, इसने किसको दिया, यहाँ पे थ्री है, अब यहाँ पे दस बन चुका है, दस में से पाँच गया तो पाँच, तीन में से एक गया तो दो, पच्चीस आया कि नहीं, तो वही मैंने लिखा है, ठीक। अच्छा फिर अपॉन में क्या आ जाएगा ट्वेल्व, लेकिन क्या ये हमारा फाइनल आंसर है, नहीं, इसको मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करना पड़ेगा। तो मिक्स फ्रैक्शन में बदलने के लिए यहाँ पे आपको डिवाइड करना पड़ेगा ऐसे प्रॉपरली, इधर आ जाएगा बारह, इधर आएगा पच्चीस, बोलो कितने बार में, दो बार में जाएगा, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, माइनस करोगे इधर वन आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा जीरो, ठीक है। तो देखो प्यारे दोस्तों ये आपका रिमाइंडर है, ये आपका क्वोशंट है and this is our divisor. तो सबसे पहले हमें क्या लिखना होता है, सबसे पहले हमें लिखना होता है क्वोशंट को, बराबर। तो यहाँ पे देखना जरा क्वोशंट आपका कितना है टू, तो यहाँ पे टू आ जाएगा, remainder is one and the divisor is twelve, तो ये हमारा आंसर है, यानी कि two integer one by twelve. तो देखो यहाँ पर फर्स्ट मेथड से भी हमें वही आंसर मिला है एंड सेकंड मेथड से भी हमें वही आंसर मिला है, ठीक है। तो टेंशन वाली कोई बात नहीं है, है ना। तो यहाँ पर पहला सब क्वेश्चन हो चुका है कंप्लीट, दोनों ही मेथड्स मैंने आप लोगों को बता दिए हैं, आपका जो मन करे वो मेथड से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। चलो आओ चलते हैं हम हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। तो ये रहा आपका सेकेंड सब क्वेश्चन, टोटल चार सब क्वेश्चन दिए गए हैं, अब दूसरे पे हम पहुंच चुके हैं। तो आइए इसको भी सॉल्व करें, देरी किस बात की। पहले हम लोग बात करने वाले हैं मेथड नंबर वन की, ठीक है। हम्म क्वेश्चन क्या है, five integer one by two minus three integer one by three. आओ जरा इसको हम सॉल्व करें पहले मेथड से।
देखो क्या करेंगे हम, जो इंटीजर्स है उनको एक साथ ले लेंगे। फाइव इधर क्या है माइनस थ्री एक साथ मैंने ले लिया, ठीक है। फिर इधर बीच में प्लस का साइन बताया था ना, फिर फ्रैक्शन को एक साथ लिखना वन बाई टू इसका फ्रैक्शन क्या है प्यारे बच्चों वन बाई थ्री बीच में माइनस का साइन क्योंकि यहाँ पर माइनस है, ठीक है। अच्छा अब क्या करेंगे, पाँच में से तीन गया तो दो आता है प्लस, यहाँ पर देखो जो डिनोमिनेटर्स है ना वो सेम नहीं है, तो फिर क्या करेंगे हम लोग क्रॉस में मल्टीप्लीकेशन करेंगे, तो वन का मल्टीप्लाई थ्री में करना पड़ेगा, वन इंटू थ्री, बीच में माइनस का साइन है तो माइनस, फिर वन का मल्टीप्लाई ये टू को उधर ले लेना और फिर इन दोनों का मल्टीप्लाई साथ में, यानी कि टू इंटू थ्री, ठीक है। अच्छा आगे बताओ, प्लस वन इंटू थ्री करेंगे तो थ्री वन ज़ा थ्री, माइनस वन टू ज़ा टू, और टू थ्री ज़ा क्या होता है सिक्स, फिर उसके बाद से क्या आएगा टू प्लस, यहाँ पर देखो थ्री माइनस टू करोगे तो वन अपॉन में आ जाएगा सिक्स, बराबर। चलो अब इसको फटाक से सॉल्व कर ले, देखो यहाँ पर क्या आएगा two integer one by six, और ये हो गया आप सभी लोगों का फाइनल आंसर। ओके समझ आया? तो देख सकते हो यहाँ पर हमने फर्स्ट मेथड से सेकेंड सब क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया है। Let's discuss method number two. अच्छा मेथड नंबर टू भी होता है, बिल्कुल होता है, अभी बताया था ना पीछे। आओ मेथड नंबर टू की हम जरा बात कर लेते हैं। हम्म क्वेश्चन क्या है, पहले क्वेश्चन लिख लें, five integer one by two minus three integer one by three. तो मेथड नंबर टू में हमें क्या करना होता है, ये जो फ्रैक्शन दिया है इसको प्रॉपरली हम फ्रैक्शन में चेंज करेंगे। इसके लिए देखो फाइव का मल्टीप्लाई टू में, फाइव का मल्टीप्लाई टू में प्लस कर देंगे वन को, नीचे आएगा टू और इधर माइनस का साइन आएगा, है ना, क्योंकि माइनस है। फिर थ्री का मल्टीप्लाई थ्री में, उसके बाद प्लस करेंगे वन अपॉन में आ जाएगा थ्री। अच्छा अभी आगे क्या करेंगे, देखो फाइव टू ज़ा टेन प्लस वन अपॉन में टू माइनस थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस वन अपॉन में थ्री। फिर आगे देखो टेन प्लस वन करोगे तो इलेवन आएगा अपॉन में two minus nine plus one करेंगे तो टेन अपॉन में थ्री, ठीक है। देखो यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो फिर क्रॉस में मल्टीप्लीकेशन करेंगे हम, तो इलेवन का मल्टीप्लाई देखो थ्री में करेंगे, है ना, फिर बीच में माइनस का साइन है, टेन का मल्टीप्लाई टू में, क्योंकि टू उधर जाने के बाद मल्टीप्लाई होगा ना, टेन इंटू टू, फिर जो नीचे वाले डिनोमिनेटर्स है उनका मल्टीप्लाई एक साथ, यानी कि टू इंटू थ्री, देखो टू इंटू थ्री हो जाएगा। फिर यहाँ पर कितना आएगा, देखो इलेवन थ्री सा कितना होता है प्यारे बच्चों, थर्टी थ्री होता है, माइनस टेन टू सा होता है हमारा ट्वेंटी, और नीचे देखो क्या आएगा टू थ्री सा सिक्स, ठीक है। अच्छा अब माइनस करके बताओ थर्टी थ्री माइनस ट्वेंटी करेंगे तो कितना आएगा, तीन में से जीरो को माइनस किया तो तीन और तीन में से दो गया तो एक, यानी कि थर्टीन अपॉन सिक्स आ जाएगा। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, डिवीजन कर लेते हैं, ठीक है। डिवीजन कैसे किया जाता है, आओ जरा नीचे वाली लाइन में करें। देखो प्यारे बच्चों डिवीजन हम कर लेते हैं, तो यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे थर्टीन, कितने बार में जाएगा, दो बार में। सिक्स टू सा क्या होता है ट्वेल्व, माइनस करेंगे तो इधर आएगा वन, इधर आ जाएगा जीरो, तेरह में से बारह गया तो एक ही तो आएगा ना, यहाँ पे आ गया एक, ठीक है। अब इसको चलो हम लिखते हैं फ्रैक्शन में, मिक्स फ्रैक्शन में कैसे लिखोगे, सबसे पहले क्या आता है आपका quotient, quotient is two and the remainder is one, और जो आपका डिवाइजर है वो है सिक्स। तो ये हो जाएगा प्यारे बच्चों आप सभी लोगों का फाइनल आंसर, ठीक है, देख लो।
ठीक, ये लो। इसमें भी हमें वही आंसर मिला, इस मेथड से किया तो भी हमें यही आंसर मिला। तो अच्छे से ध्यान से देखोगे तो समझ में आ जाएगा, है ना? कई बच्चों को लग रहा होगा काफी फास्ट जा रही हूँ, लेकिन बच्चे फास्ट नहीं जा रही हूँ, आराम आराम से ही बता रही हूँ। अब इसको सॉल्व करने का यही मेथड है तो आपको सीखना तो पड़ेगा, है ना? और कब सीख पाओगे? जब आप बार बार एक ही चीज की प्रैक्टिस करोगे तो सीख जाओगे, ठीक है? चिंता वाली कोई बात नहीं है। तो सेकेंड सब क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। अब हम बात कर लेते हैं तीसरे सवाल की। आओ भैया तीसरे सवाल, तीसरा सवाल देख ले जरा। ये लो तीसरा क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर ये रहा। तो क्या करना पड़ेगा, मेथड नंबर वन पहले हम देख लेते हैं। मेथड नंबर वन क्या कहता है, पहले हम क्वेश्चन लिख लें, seven integer one by eight minus six integer one by ten, ठीक है। तो मेथड नंबर वन में हम क्या करते हैं, जो इंटीजर है उनको हम साथ में ले लेते हैं, सेवन को ले लिया, फिर बीच में माइनस का साइन, तो सेवन माइनस सिक्स, ठीक है, फिर प्लस का साइन, उसके बाद फ्रैक्शंस को एक साथ लिखना, one upon eight minus one upon ten. अच्छा आगे क्या करेंगे, तो सात में से छह गया तो कितना मिलेगा, एक मिलेगा, प्लस यहाँ पे देखो डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो फिर क्या करना पड़ेगा, क्रॉस में मल्टीप्लीकेशन, तो टेन का मल्टीप्लाई वन में करेंगे ऐसे, one into ten minus one into eight करेंगे, अच्छा फिर एट इंटू टेन ऐसे होगा, एट इंटू टेन, ठीक है। अच्छा देखो यहाँ पे one plus one into ten करोगे तो इधर आएगा टेन माइनस एट, क्योंकि वन एट ज़ा एट होता है और एट टेन ज़ा यहाँ पे हो जाएगा एटी, ठीक है। तो फिर इधर क्या आएगा, वन प्लस दस में से आठ गया तो इधर आ जाएगा दो, इधर आ जाएगा प्यारे बच्चों अच्छा अस्सी आएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, क्या ये हमारा फाइनल आंसर है? नहीं, ये नहीं है। अब इसको अगर ये कटे ना तो काट देना चाहिए, देखो कट रहा है ना, यहाँ पे अगर मैं बताऊँ आप लोगों को तो ये कट नहीं रहा था, ठीक है, वन अपॉन सिक्स ये किसी से कट नहीं रहा था तो हमने नहीं काटा था, लेकिन ये कट सकता है ना, ये टू के टेबल में आता है टू और एटी भी टू के टेबल में आता है, मतलब दोनों को हम टू से कैंसिल कर सकते हैं। तो ये कितने बार में जाएगा, टू वन ज़ा टू, और देखो टू फोर ज़ा क्या होता है एट, और ये वाला जीरो इधर आ जाएगा, यानी कि इसका फाइनली आंसर हमें क्या मिलेगा, one integer one by forty, ऐसे करके मिलेगा। नहीं समझ में आया, अच्छे से बताती हूँ, देखो पहली बात तो <clears throat> यहाँ पर देखो क्या था, टू अपॉन एटी था, ठीक है। तो आप ना दोनों को टू से डिवाइड कर सकते हो, तो जब हम टू को टू से डिवाइड करेंगे तो इधर वन आएगा, और एटी को, एटी को देखो, एटी को जब हम टू से डिवाइड करेंगे ना, टू फोर का क्या होता है, एट होता है, ठीक है। तो इधर आ जाएगा जीरो, ये वाला जीरो यहाँ पे ले लिया, देखो फोर्टी आया कि नहीं आया ना, वन अपॉन फोर्टी, तो वही मैंने लिखा है। तो इधर हमें क्या मिला, one plus one upon forty मिला, ठीक है। अब इसको ठीक से करके लिख दो मिक्स के फॉर्म में, मिक्स नंबर के फॉर्म में, तो one integer one by forty, ये हमारा आंसर हो जाएगा फाइनली। लो खत्म, ठीक है, खत्म कहानी, ओके। तो ये आपका आंसर है, देख लेना। थर्ड सब क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया हमने फर्स्ट मेथड से। अब हम बात करने वाले हैं मेथड नंबर टू की, ठीक है। मेथड नंबर टू बता दो, आप देखते हैं मेथड नंबर टू।
चलो मेथड नंबर टू हम देख लें, पहले क्वेश्चन लिख लें, seven integer one by eight minus six integer one by ten, ठीक है। तो इस मेथड में हमें क्या करना होता है, जैसे ये मिक्स फ्रैक्शन दिया गया है तो इसको प्रॉपरली एक फ्रैक्शन के फॉर्म में लेकर के आओ, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सेवन इंटू एट इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस इसमें हम वन को कर देंगे, अपॉन में क्या लिखोगे एट, इधर का एट यहाँ पर आ गया, फिर माइनस टेन का मल्टीप्लाई सिक्स में करोगे, सिक्स इंटू टेन प्लस में वन अपॉन में टेन, ठीक है। सेवन एट का कितना होता है, फिफ्टी सिक्स होता है, है ना, तो यहाँ पे लिख देंगे fifty six plus one upon में एट, और यहाँ पर देखो सिक्स टेन ज़ा सिक्सटी प्लस वन अपॉन में टेन। उसके बाद क्या होगा देखो फिफ्टी सिक्स प्लस वन करोगे तो फिफ्टी सेवन आ जाएगा, यहाँ पर कितना आएगा एट आएगा, प्लस प्लस नहीं सॉरी माइनस आएगा, साठ और एक कितना होता है सिक्सटी वन, यहाँ पे कितना आ जाएगा टेन, ठीक है। अच्छा अब देखो फिर से डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो वापस से वही क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करो, आओ क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करें हम। देखिए फाइव फिफ्टी सेवन का मल्टीप्लाई हम टेन में करेंगे, बीच में माइनस का साइन, फिर सिक्सटी वन का मल्टीप्लाई हम लोग एट में कर देंगे, एट को उधर ले लिया, फिर जो डिनोमिनेटर्स हैं उनका मल्टीप्लाई आप एक साथ ऐसे कर दो एट इंटू टेन। अब इधर कितना आएगा फिफ्टी सेवन इंटू टेन करोगे तो फाइव हंड्रेड सेवेंटी आ जाएगा, है ना, फिफ्टी सेवन इंटू टेन करोगे फाइव हंड्रेड सेवेंटी आएगा, बीच में माइनस का साइन है तो यहाँ पे माइनस आ गया, सिक्सटी वन इंटू एट करोगे तो एट वन ज़ा एट, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, इतना ही आएगा, है ना। देखो मल्टीप्लाई करो, एट वन ज़ा एट, फिर एट सिक्स ज़ा कितना होता है, एट फाइव ज़ा फोर्टी, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट होता है। नीचे देखो कितना आएगा, एट इंटू टेन करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा अस्सी, अच्छा अस्सी आएगा बिल्कुल ठीक। अब क्या करें तो माइनस करो, 570 में से 488 को माइनस करके बताओ कि कितना आता है। आओ मैं माइनस करके आपको दिखाती हूँ, 570 में से माइनस करना है 488 को, तो देखो यहाँ पर जीरो में से आठ नहीं जाने वाला है, इसने ही किसको दिया तो यहाँ पे हो जाएगा टेन, यहाँ पे हो गया सिक्स, इधर अब सेवन नहीं है तो दस में से आठ गया तो दो, ठीक है। अब देखो छह में से आठ तो नहीं जाने वाला, इसने ही किसको दिया तो यहाँ पे हो चुका है सोलह और यहाँ पे है फोर, तो सोलह में से आठ गया तो आठ आएगा, और यहाँ पे क्या अब ये नहीं है, यहाँ पे चार है, चार में से चार गया तो जीरो, यानी कि आंसर इसका कितना आता है प्यारे बच्चों एटी टू, और नीचे क्या है एटी, बराबर ऐसे। अब उसके बाद एक और बात बताऊं, देखो अभी डायरेक्टली इसको सॉल्व करते मत बैठना, डिवाइड मत करना, पहले देखो ये कैंसिल हो सकता है क्या, बिल्कुल ये दोनों ना टू के टेबल में आते हैं, टू से ये कैंसिल हो सकते हैं, तो हम एक काम करेंगे टू से ना इन दोनों को हम कैंसिल कर देंगे प्यारे बच्चों, ठीक है। हम्म तो टू से काटेंगे तो देखो कितना आएगा, हम्म, टू से काटोगे तो देखो ये 82 को टू से डिवाइड करोगे, 82 को आप ना टू से डिवाइड करो, बोलो कितने बार में जाएगा, टू फोर ज़ा एट, माइनस करेंगे इधर आ जाएगा जीरो, फिर ये टू को इधर लिखा टू वन ज़ा टू, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा फोर्टी वन, नीचे कितना आएगा तो देखो जब आप एटी को टू से डिवाइड करोगे, मान लो यहाँ पर है आपका एटी, इसको आप टू से काटो तो टू फोर ज़ा कितना होता है प्यारे बच्चों एट होता है, ये वाला जीरो इधर आ जाएगा, यानी कि ये चालीस बार में जाएगा, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है चालीस, ठीक है। अब चलो हम इसको डिवाइड करते हैं, ठीक है, आओ तभी तो हम इसको मिक्स फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख पाएँगे। यहाँ पे आ जाएगा फोर्टी, यहाँ पे आएगा फोर्टी वन। अब ये कितने बार में जाएगा? ओनली वन टाइम में। तो फोर्टी वन ज़ा फोर्टी, माइनस करेंगे तो वन आएगा। तो यहाँ पे ये आपका क्वोशंट है, ये आपका रिमाइंडर है और ये हमारा डिवाइजर है, है ना। तो इसको हम लिख देते हैं प्रॉपरली हमारे मिक्स फ्रैक्शन के फॉर्म में। सबसे पहले हम क्या लिखते हैं प्यारे बच्चों? क्वोशंट लिखते हैं। यानी कि यहाँ पर देखना जरा कितना आ जाएगा। सबसे पहले क्वोशंट हमारा वन आएगा, remainder is also one and the divisor is forty. तो ये है प्यारे दोस्तों आप लोगों का फाइनल आंसर। देखो ठीक है, तो इस मेथड से भी हमें वही आंसर मिला, दूसरे वाले मेथड से भी हमें वही आंसर मिला। तो एग्जाम में कोई भी मेथड आप लगा, आप लगा सकते हैं, इट्स योर चॉइस. ठीक है, चलिए देख लीजिए, समझ आ गया method number one and method number two. अब हम बात करते हैं हमारे लास्ट सब क्वेश्चन की, यानी कि फोर्थ क्वेश्चन की। ठीक है, आइए इसको भी हम सॉल्व करेंगे दोनों मेथड से, method number one and method number two. तो देखो मेथड नंबर वन की हम पहली बात तो बात कर लेते हैं। देखो मेथड नंबर वन, तो मेथड नंबर वन क्या कहता है, क्वेश्चन पहले लिखे seven integer seven by one by two minus three integer one by five. तो सबसे पहले मेथड नंबर वन ये कह, ये कहता है कि इंटीजर्स को एक साथ ले लो, तो सेवन माइनस थ्री एक साथ आ जाएगा, प्लस बीच में प्लस का साइन आता है, फिर यहाँ पे फ्रैक्शन है one by two minus one by five. ठीक है, ऐसे करके ये फ्रैक्शन दिया गया है, ओके। फिर सेवन माइनस थ्री करोगे तो कितना आएगा, चार आएगा, प्लस यहाँ पे देखो क्रॉस में मल्टीप्लाई कर दो, फाइव इंटू वन करना होगा, five into one minus two into one करना होगा, नीचे देखो कितना आएगा टू इंटू फाइव, बराबर। देखो ऐसे क्रॉस में मल्टीप्लाई करना, फिर जो डिनोमिनेटर्स होते हैं उन दोनों का मल्टीप्लाई हमें आपस में टू इंटू फाइव कर देना होता है। फिर देखो यहाँ पे लिखेंगे प्लस, उसके बाद फाइव वन से क्या होता है प्यारे बच्चों, फाइव होता है, माइनस टू वन से टू, फिर नीचे फाइव टू सा टेन, ये आ गया। अच्छा आगे बताओ, देखो यहाँ पे फोर प्लस फाइव में से टू गया तो इधर आ जाएगा थ्री, इधर आ गया टेन। अब देखो ये थ्री और टेन कट सकते हैं क्या टू से? नहीं कटेंगे ना, है ना। थ्री के टेबल में थ्री आता है, लेकिन ये जो टेन है ये तो हमारा टू और फाइव के टेबल में आता है। आपको ऐसा नंबर लेना है जो दोनों को डिवाइड कर सके, ठीक है। तो कोई ऐसा नंबर नहीं है जो दोनों को डिवाइड कर सके, इसीलिए यही हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। तो लास्ट में आप लिख देना कि therefore four integer three by ten is the right answer, ठीक है, समझ में आ गया। चलो तो यहाँ पर हमने इसको सॉल्व किया है फर्स्ट मेथड से। अब हम बात करेंगे हमारे दूसरे मेथड की, यानी मेथड नंबर टू की। चलो मेथड नंबर टू देख ले, आइए क्वेश्चन लिखे पहले तो। तो पहले क्वेश्चन लिख लें, seven integer one by two minus three integer one by five, ठीक है। तो इस सेकेंड मेथड में हम क्या करते हैं, सबसे पहले ये जो फ्रैक्शन दिया गया है इसको प्रॉपरली फ्रैक्शन में चेंज करेंगे। इसके लिए सेवन का मल्टीप्लाई हम टू में करेंगे, प्लस करेंगे वन को, फिर अपॉन में ये टू माइनस थ्री का मल्टीप्लाई फाइव में करेंगे, प्लस करेंगे किसको, वन को। देखो यहाँ पे वन है ना, इसीलिए फिर इधर फाइव आ जाएगा, ठीक है। हम्म।
फिर सेवन टू से क्या होता है? फोर्टीन प्लस वन अपॉन में आ गया टू, फिर माइनस थ्री फाइव से क्या होता है? फिफ्टीन प्लस वन अपॉन में फाइव। अब देखो इधर कितना आएगा, फोर्टीन प्लस वन करोगे तो फिफ्टीन अपॉन में two minus fifteen plus one करेंगे तो सिक्सटीन अपॉन में फाइव, ठीक है। अब देखो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करना पड़ेगा क्योंकि डिनोमिनेटर सेम नहीं है, तो चलो फिर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करें। फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन का मल्टीप्लाई फाइव में करेंगे, फिर इधर माइनस का साइन, उसके बाद सिक्सटीन इंटू और टू, टू उधर जाकर के मल्टीप्लाई हो जाएगा, फिर इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे टू इंटू फाइव, ठीक है। अब देखो कितना आएगा, फिफ्टीन फाइव से कितना होता है प्यारे बच्चों, सेवेंटी फाइव होता है, फिफ्टीन का टेबल आता है ना, फिफ्टीन फाइव से सेवेंटी फाइव। फिर सिक्सटीन टू से कितना होता है, सोलह दूनी बत्तीस होता है ना, सिक्सटीन टू से थर्टी टू, और टू फाइव से कितना होता है टेन। अच्छा आगे बताओ, तो seventy five minus thirty two करेंगे तो कितना आएगा, पाँच में से दो गया तो तीन और सात में से तीन गया तो चार, नीचे आ गया टेन, बराबर। अब इसको मिक्स फ्रैक्शन में लिखना होगा, इसके लिए हमें डिवाइड भी करना होगा। आओ फटाफट से डिवाइड करें। देखो फोर्टी थ्री कितने बार में जाएगा, चार बार में जाएगा, टेन फोर ज़ा फोर्टी, माइनस करोगे इधर थ्री आएगा, है ना। तो ये मेरा रिमाइंडर हो गया, ये मेरा क्वोशंट हो गया, and this is our divisor, okay. तो इसका फाइनली आप आंसर क्या लिखोगे, ऐसे आप आंसर इसका लिख सकते हो ना, कैसे लिखोगे, देखो सबसे पहले हमें क्या लिखना होता है, क्वेश्चन। देखो इसका फॉर्मूला याद कर लो, क्वेश्चन लिखना होता है, फिर रिमाइंडर, और यहाँ पर आप लोगों का आ जाता है प्यारे दोस्तों डिवाइजर, ठीक है। तो ये चीज आप लोगों को ध्यान में रखना है। सबसे पहले quotient, quotient is four, then remainder is three and the divisor is ten. तो ये हो जाएगा आप लोगों का मिक्स फ्रैक्शन, ठीक है। तो हमने दिए गए क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया और फिर फाइनली उसको मिक्स फ्रैक्शन में भी लिख दिया। देख लो पहले भी हमको यही आंसर मिला था, सेकेंड मेथड से भी हमें वही आंसर मिला, है ना। तो चिंता वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। ये जो है ना इसको बॉक्स में करके इधर लिख लो, ये जो फॉर्मूला है ना बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, वरना इसमें अगर आपने गड़बड़ की भूल गए तो बस हो जाएगा। पहले आता है क्वोशंट, फिर ऊपर आता है रिमाइंडर, और नीचे क्या आता है पहले बच्चों डिवाइजर, डिविडेंड नहीं आता है डिवाइजर आता है। दोनों भी डी से होते हैं, इसको डिविडेंड कहते हैं अंदर वाले को, और जो बाहर वाला है उसको डिवाइजर कहते हैं। तो क्या आता है डिवाइजर, ठीक है। तो ये चीज ध्यान में रखना, अलग से मैंने आपको बॉक्स में बना करके बता भी दिया है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन नंबर टू है प्यारे दोस्तों, इसके अंदर बस चार ही सब क्वेश्चन दिए गए थे, सबके सब हमने सॉल्व कर लिए हैं। अब उसके बाद आएगा आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री को हम लोग सॉल्व करेंगे हमारे अगले वीडियो यानी कि लेक्चर नंबर थ्री में, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, ओके। चलो सभी को बाय बाय, टाटा।